देखिए, एक शायरी है कि लाख आंधियां उठे हजार बर्क गिरे, वो फूल खिलकर रहेंगे जो खिलने वाले हैं। उसी के माफिक तेजस्वी यादव और तेजस्वी यादव के मंत्री नौकरियों को लेकर काम कर रहे हैं। तेजस्वी यादव का सबसे बड़ा मुद्दा चुनाव का यही था कि अगर हम सत्ता में आते हैं तो हम बेरोजगारों को नौकरी देंगे और उन लोगों को रोजगार देंगे जो लोग पढ़ लिख कर बैठे हुए हैं। आप समझिएगा इस बात को, नए नवेले कृषि मंत्री जो कुमार सर्वजीत हैं, उन्होंने आते आते 9000 नई बहाली की घोषणा कर दी है। सुधाकर सिंह आरजेडी के मंत्री थे, उनको हटाया जाता है। खबरें चलती है कि जगदानंद सिंह भी आरजेडी को छोड़ सकते हैं, लेकिन याद रखिए जो फूल खिलने वाले हैं वो खिलकर रहेंगे। और तेजस्वी यादव ने जो बिहार के लोगों से वादा किया है, उस वादा पर तेजस्वी यादव अभी भी कायम है। तेजस्वी यादव ने कहा था कि हम सरकार में आएंगे तो 10 लाख नौकरी देंगे। नीतीश कुमार ने गांधी मैदान के मंच से कहा कि 10 लाख नौकरी देंगे और 10 लाख रोजगारों देंगे। और उसके बाद तेजस्वी यादव इस काम में लग जाते हैं। और अब नए नवेले कृषि मंत्री कुमार सर्वजीत ने अपने विभाग में 9000 नई नौकरियों का ऐलान कर दिया है। आप समझिएगा इस बात को, सुधाकर सिंह के विदाई के बाद आज कुमार सर्वजीत पहली बार मीडिया से बातचीत कर रहे थे और उसके बाद उन्होंने इस बात का ऐलान कर दिया कि विभाग में 9000 बहाली होगी और भी जो बहाली होने वाली है उसको जल्द ऐलान किया जाएगा, लेकिन 9000 बहाली तो जल्द से जल्द कर दी जाएगी। इसका मतलब ये कि कृषि विभाग भी अब उन युवाओं को नौकरी देगा जो पढ़ लिख कर बेरोजगार बैठे हुए हैं। इसका भी नोटिफिकेशन निकाला जाएगा, लोग इसका भरेंगे फॉर्म और उसके बाद जल्द से जल्द उन सारे 9000 लोगों को नौकरी दे दी जाएगी जिन लोगों के पास अपना काम करने के लिए नहीं है। आप समझेंगे इस बात को तो ये भी समझ पाएंगे कि तेजस्वी यादव ने जो कहा था वो एकदम कर रहे हैं। पहले इस बात की घोषणा हुई कि स्वास्थ्य विभाग में 60,000 नौकरी मिलेगा, उसके बाद सारे अन्य विभागों से अमीन का बहाली आने लगा और सारे अन्य विभाग के जो मंत्री हैं वो अपने अपने बहाली चेक करवाने लगे कि मेरे यहाँ कुछ सीट खाली है कि नहीं, और सब लोग नौकरी देने लगे। और उसके बाद देखिए नए नवेले कृषि मंत्री कुमार सर्वजीत ने ऐलान कर दिया है कि हम 9000 लोगों को नौकरी देंगे। कृषि मंत्री कुमार सर्वजीत ने यह भी कहा है कि 100 करोड़ रुपए का डीजल का अनुदान वो लोग किसानों को देंगे। आप समझिए इस बात को, आपको और हमको पता है कि बिहार में इस बार सुखाड़ के चलते किसानों का सारा फसल बर्बाद हो गया। सरकार लगातार इस बात का प्रयास कर रही है कि जो किसानों को नुकसान हुआ है उसका भरपाया सरकार कैसे भी कर दे। और नए नवेले कृषि मंत्री का इस बात का ऐलान हुआ है कि 100 करोड़ रुपए का डीजल का अनुदान उन किसानों तक पहुंचाया जाएगा जो वो लोग डिजर्व करते हैं। इसका मतलब यह है कि 9000 नौकरी तो दे ही रहे हैं नए नवेले कृषि मंत्री, उसके साथ साथ 100 करोड़ रुपए का डीजल का अनुदान भी दे रहे हैं। मतलब यह कि कुमार सर्वजीत पद पर आते आते, कुर्सी पर बैठते बैठते ये साबित कर चुके हैं कि वो एकदम युद्ध स्तर पर काम करने के मूड में हैं। वो चाहते हैं कि जो कृषि मंत्री का रोल उनको पर्यटन विभाग को लेकर जो कृषि मंत्री का रोल उनको दिया गया है उस रोल को वो सही तरीके से निभाएं। और जिस बात को लेकर सुधाकर सिंह ने हल्ला बोल कर दिया था कि कृषि मंत्रालय में घुसखोरी होती है, कृषि मंत्रालय में कोई किसी का बात नहीं सुनता है, कृषि मंत्रालय में चोर सब है और सब लोग काम करने के लिए पैसा लेता है, वैसा कुछ भी नहीं है।
और जब कृषि मंत्री से ये पूछा गया कि सुधाकर सिंह ने आरोप लगाया था आपके विभाग के अधिकारियों पर, तब कृषि मंत्री ने यह कहा कि देखिए इसकी जांच होगी, मेरा कोई भी पुराने विवाद से लेना देना नहीं है, हम सिर्फ यहाँ काम करने आए हैं और हमारी कोशिश यही है कि हम अच्छा से अच्छा काम करके बिहार के किसानों को लाभान्वित करें। इसके अलावा उन्होंने साफ साफ कह दिया कि 9000 पद पर बहाली हम निकालेंगे। कृषि विभाग में नौकरी करने वाले जो भी इच्छुक युवा हैं वो नोटिफिकेशन देखकर अपना फॉर्म भर सकते हैं और 9000 बहाली देने के अलावा हम 100 करोड़ रुपए का डीजल का अनुदान उन लोगों को देंगे, उन किसानों को देंगे जिन किसानों को नुकसान हुआ है। बहरहाल कृषि मंत्री का जो ये पहल है वो बहुत शानदार है, लेकिन यहाँ पर इस बात को याद रखे जाने की ज़रूरत है कि जिस मुद्दे पर सुधाकर सिंह ने अपना पद छोड़ा है उस मुद्दे पर भी कोई बात हो, उस मुद्दे पर भी काम हो। अगर कृषि विभाग में कोई अधिकारी घूस ले रहा है, बिना घूस लिए कोई काम नहीं कर रहा है, तो उस पर भी बातचीत होनी चाहिए। बहरहाल इस पर कोई अपडेट आएगा तो आपको मुतला करेंगे। मेरा नाम prashant rai है, आप Janta Junction देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।